Hello everyone, welcome back to your channel the Economics Hub. आज के इस वीडियो को हम लोग कंटिन्यू करेंगे जो हम पढ़ रहे थे Indian economic development class twelfth chapter number three Indian economy 1950-1990। इससे पहले वाले वीडियो में हमने एग्रीकल्चर सेक्टर को पूरा कम कवर कर लिया था। अब इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडस्ट्री और ट्रेड के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं, क्या प्राइवेट होता है, क्या पब्लिक होता है, क्या SSI होता है, क्या इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन होता है, क्या एक्सपोर्ट प्रमोशन होता है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं इंडस्ट्रीज़ की। इंडस्ट्रीज़ हम सब जानते हैं क्या होता है। इंडस्ट्रीज़ का मतलब होता है जब भी आपके दिमाग में इंडस्ट्री आएगा तो आप आंख बंद करके सोचेंगे बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के बारे में। कौन सी कंपनीज़? मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़, ठीक है, जहाँ पे प्रोडक्शन होता है, जहाँ से रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करा जाता है फिनिश गुड्स में, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग काम करते हैं, तो ये सब इंडस्ट्रीज़ होता है। ठीक है, अब ये इंडस्ट्री यहाँ क्या कहना चाह रहा है? फॉरवर्ड ग्रोथ, किसी भी इकोनॉमी की, किसी भी देश की अगर आप ग्रोथ चाहते हैं ना कि वो इकोनॉमी तेज़ी से ग्रो हो, तो उसका इंडस्ट्रियल सेक्टर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? Forward sector is possible only when epicentre lie on the industrial sector. जिस इकोनॉमी में इंडस्ट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा होंगी ना, वहाँ पे क्या होगा, देखो इंडस्ट्री ज़्यादा होंगी तो एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगा, एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगा तो लोगों की इनकम ज़्यादा होगी, लोगों की इनकम ज़्यादा होगी तो लोगों की एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा होगी, तो लोग इनकम ज़्यादा करेंगे तो लोग एक्सपेंडिचर ज़्यादा करेंगे, खर्चा ज़्यादा करेंगे, खर्चा ज़्यादा करेंगे तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। तो ये क्या है, एक चेन है। ठीक है, तो इंडस्ट्री इसलिए ज़रूरी होती है। क्लियर हुआ? क्योंकि इंडस्ट्री सेक्टर ऐसा सेक्टर होता है एग्रीकल्चर के कंपैरिजन में जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ जॉब्स प्रोवाइड होती हैं comparison to the agriculture sectors में। ठीक है, तो जो फाइव ईयर प्लान्स बनाने वाले लोग थे उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम एग्रीकल्चर को तो प्लान बना ही बना रहे हैं, अब एग्रीकल्चर के साथ साथ हम क्या करें, इंडस्ट्रीज़ को और आगे लेके जाएं। ठीक, तो यहाँ हम इंडस्ट्री की बात करते हैं। इंडस्ट्री आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, अब इंडस्ट्रीज़ पढ़ने से पहले हमें प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि ये आगे बहुत बार डिस्कस होगा। प्राइवेट सेक्टर क्या होता है? प्राइवेट सेक्टर हम जनरली जानते हैं, प्राइवेट सेक्टर वो सेक्टर होता है जहाँ पे गवर्नमेंट लोगों के वेलफेयर के लिए बात करती है। ठीक है, वो पूरी तरह से कौन पब्लिक सेक्टर को पूरी तरह से जो कंट्रोल करता है वो कौन कंट्रोल करता है? वो गवर्नमेंट कंट्रोल करती है पूरी तरह से। और गवर्नमेंट चाहती है लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, सोशल वेलफेयर हो। ठीक है, जैसे रेलवेज़ हो गया, ठीक है, और रोडवेज़ हो गया, पब्लिक पार्क हो गए, पब्लिक हॉस्पिटल हो गए, तो ये होते हैं पब्लिक सेक्टर जहाँ पे हर इंसान जाके क्या कर सकता है, अपना ट्रीटमेंट करा सकता है, पढ़ सकता है। तो ये हो गए पब्लिक सेक्टर। ये सोशल वेलफेयर के बारे में बात करते हैं। प्राइवेट सेक्टर ऐसे सेक्टर्स होते हैं जो केवल और केवल प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के बारे में बात करते हैं, जैसे रिलायंस, ठीक है, अडानीज, तो these all are the private sectors. ठीक है, इनका मोटिव, मोटिव केवल और केवल होता है पैसा कमाना। ठीक, यहाँ इसको गवर्नमेंट चलाती है, इसको प्राइवेट इंडिविजुअल चलाते हैं। तो पब्लिक और प्राइवेट में आपको समझ में आ गया होगा, ये याद कर लेना। ये कभी-कभी क्या होता है, ये कभी-कभी प्रैक्टिकल में ना आपसे टीचर पूछ लेता है कि भैया बताना ज़रा पब्लिक और प्राइवेट में डिफरेंस क्या होता है, what is the difference between public sector and private sector. तो आप झट से आंसर दे देना जो मैंने आपको बताया है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब गवर्नमेंट चाह तो रही थी इंडस्ट्रीज़ आगे बढ़ें, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ें, इंडस्ट्रीज़ बढ़ेंगी तो मैंने आपको बताया क्या क्या आगे बढ़ेगा। बट अब कुछ प्रॉब्लम्स भी थी भारत में, भारत को सारा ब्रिटिशर्स लूट के ले गए थे। अब क्या हुआ, कुछ फैक्टर्स थे जिससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी, जैसे lack of capital. Lack of capital का मतलब क्या है कि जितना पैसा होना चाहिए था इंडस्ट्रीज़ को आगे बढ़ाने के लिए उतना पैसा नहीं था, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ मजाक थोड़ी ना है। इंडस्ट्रीज़ के क्या लेने चाहिए, big push, need large amount of capital expenditure, बहुत सारा खर्चा करने के लिए चाहिए, बट इतना बजट हमारा नहीं था। ग्रोथ भी करनी है तो सोशल जस्टिस भी करना है, ऐसी ग्रोथ करें कि जिससे सोशल जस्टिस भी हो, ऐसी इंडस्ट्रीज ना लगा के डाल दें जिससे क्या हो वो ऐसा प्रोडक्ट बनाए जो अमीर लोग ले सकें, गरीब लोग ना ले सकें। तो ग्रोथ करनी है एक सोशल जस्टिस के साथ। Concentration of wealth was to discourage and public investment rather than private investment. इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट पे हम ज़्यादा ध्यान देंगे, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट पे हम कम ध्यान देंगे, ठीक है, जिससे क्या हो, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मदद पहुंच सके, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मदद पहुंच सके, इसलिए उन्होंने पब्लिक सेक्टर्स को ज़्यादा ध्यान दिया और प्राइवेट सेक्टर्स को कम ध्यान दिया। इसको और हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। Third we have low inducement to investment. अब इससे प्रॉब्लम क्या थी, देखिए मैं आपको ये चार्ट है बहुत अच्छे से समझाता हूँ। किसी भी इंसान की जब इनकम कम होगी तो मैंने अभी पीछे भी समझाया तो डिमांड भी कम होगा। जब डिमांड कम होगा तो ख़रीदने के लिए मार्केट में लोग ज़्यादा जाएंगे, कम जाएंगे? कम जाएंगे। जब लोग मार्केट में डिमांड कम करेंगे तो उसका मतलब मार्केट में इन्वेस्टमेंट क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जब मार्केट में इन्वेस्टमेंट हो रहा है कम, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जब इन्वेस्टमेंट ही नहीं हो रहा है तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, कम होगा, प्रोडक्शन कम होगा। जब प्रोडक्शन कम होगा तो क्या होगा, तो लोगों की नौकरियां, एम्प्लॉयमेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगा तो लोगों की इनकम होगी नहीं होगी, लो इनकम, फिर से ये चेन चलती आएगी। अब इमेजिन करो इनकम बढ़ी तो लोगों की डिमांड बढ़ी, लोगों ने खर्चा ज़्यादा किया तो मार्केट में वो गुड्स एंड सर्विसेज को ज़्यादा खरीदने गए, जिससे इन्वेस्टमेंट बढ़ा, ठीक है, जब जिससे प्रोडक्शन बढ़ा, जिससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा तो लोगों की इनकम बढ़ी, जब लोगों की इनकम बढ़ी तो लोगों ने डिमांड को इंक्रीज़ कर दिया, ठीक है। तो ये था एक चेन। अब लोगों के पास पैसा नहीं था इन्वेस्ट करने के लिए, जिसकी वजह से क्या हो रहा था, इनकम कम हो रही थी और ये चेन आपकी चलती जा रही थी, चलती जा रही थी, ठीक है। थर्ड, अब आईपीआर, भैया ये आईपीआर बहुत अच्छे से कर लेना, ये कई बार क्वेश्चन बोर्ड्स में भी पूछा है। IPR 1956 industrial policy resolution, क्या होता है IPR? This resolution laid a road map to second five year plan. Second five year plan में इसको आगे बढ़ाया गया था। क्या होता है थ्री फोल्ड क्लासिफिकेशन, ये मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूँ, आप भी बहुत अच्छे से समझना। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है three fold classification. Three fold classification में सबसे पहला फोल्ड जो था, गवर्नमेंट चाहती थी कि हम सबसे पहला जो लाइसेंस दें, सबसे पहले जो हम भरोसा करें वो किस पे करें, हम भरोसा करेंगे पब्लिक सेक्टर पे।
ठीक है, पब्लिक सेक्टर मतलब जो जिसको गवर्नमेंट अपने अंडरटेकिंग मिलेगी। ठीक है, जो भी इस्टेब्लिशमेंट हुए थे वो पब्लिक सेक्टर में सबसे पहले हुए थे। ठीक है, जो भी एंटरप्राइजेस जैसे जिसमें हम इंक्लूड कर देते हैं एटॉमिक, एटॉमिक एनर्जी हो गया, ठीक है, और आपका डिफेंस सेक्टर हो गया, ठीक है, और आपका रेलवेज हो गया। तो गवर्नमेंट ने सबसे पहले पहला फोल्ड जो रेलवे का था वो क्या था, फर्स्ट फोल्ड हम बोल सकते हैं पब्लिक सेक्टर। सेकंड फोल्ड क्या था, सेकंड फोल्ड में आपका था, सेकंड फोल्ड में पब्लिक, सबसे पहले पब्लिक को देंगे, फिर हम प्राइवेट के बारे में सोचेंगे। ठीक है, तो क्या हुआ, ये यहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट टू फोल्ड में हो गया था। ठीक है, तो ये इंडस्ट्रीज। और थर्ड फोल्ड क्या था, अब जो कुछ बचा हम किसको देंगे, प्राइवेट सेक्टर को देंगे। तो this is called three fold classification. बहुत सिंपल सा है, पूछ लेता है आप बता भी देना। आप पहला फोल्ड पब्लिक पे भरोसा करेंगे, फिर पब्लिक प्राइवेट पे भरोसा करेंगे, उसके बाद प्राइवेट सेक्टर वाले में सोचेंगे जो कुछ बचेगा। ठीक है, समझ में आ गई वो। तो ये क्लियर स्पेसिफिकेशन था थ्री फोल्ड क्लासिफिकेशन का। ठीक है, चलिए next we have industrial licensing. Industrial licensing क्या कहता है, इसको भी पढ़ लेते हैं। इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग कह रहा है industries in the private sector could be establish only through the licence. अगर प्राइवेट इंडस्ट्री कोई सेटअप होना चाहती है तो उसे पहले क्या लेना पड़ेगा, लाइसेंस लेना पड़ेगा। किससे, सरकार से लाइसेंस लेना पड़ेगा। अब सरकार से लाइसेंस ले, लेना पड़ेगा तो सरकार अपनी कुछ ना कुछ शर्तें भी रखेगी। जैसे सरकार ने प्राइवेट एंटरप्राइजेस को शर्तें रखी, private entrepreneurs were expected to establish industry in the backward region of the country. कोई मुझे बता सकता है क्यों? चलिए मैं आपको बताता हूँ। अब गवर्नमेंट ने कहा हम आपको लाइसेंस देने को तैयार हैं, लेकिन आपको अपनी इंडस्ट्रीज कहाँ लगानी होंगी, बैकवर्ड रीजन्स में लगानी पड़ेंगी। बैकवर्ड रीजन मतलब गाँव में लगानी पड़ेंगी, या ऐसी जगह जहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं है। क्यों? जब इंडस्ट्री लगेगी, इंडस्ट्री बढ़ी तो वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, जब वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो लोगों की इनकम बढ़ेगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी तो कंजम्पशन बढ़ेगा, तो उस जगह का क्या होगा, विकास होगा, उस जगह का ग्रोथ होगा। तो गवर्नमेंट ने गाँव को डेवलप करने के लिए ये पॉलिसी रखी। <coughs> ठीक है, नेक्स्ट थर्ड इंडस्ट्रियल कंसेशन। अब गवर्नमेंट ने कहा ठीक है आप इंडस्ट्रीज लगाओ और साथ में हमसे कंसेशन भी लो। कंसेशन कैसे? Government offered many types of industry concession for establish industry in the backward region. जो जो लोग बैकवर्ड रीजन में इंडस्ट्री लगाएँगे उनको हम कंसेशन देंगे। कैसा कंसेशन देंगे? टैक्स में रिबेट दे देंगे। चलो टैक्स में रिबेट दे दी, छूट छूट दे दी टैक्स में आपको, ठीक है, आप टैक्स फ्री, हमें टैक्स मत दो, आप अपना करो। और सब्सिडी पावर सप्लाई, अगर आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ना, उसमें भी हम सपोज आपका एक लाख रुपए का बिल आया ना, तो हम आपको केवल और केवल कितना सा रुपये देना है, केवल बीस हज़ार रुपये देना है, तो इसमें भी सब्सिडी देना स्टार्ट कर दिया। तो ये केवल और केवल गवर्नमेंट क्या चाह रही है, क्यों कर रही है, इसलिए कर रही है जिससे गाँव में इंडस्ट्री सेटअप हो। जब गाँव में इंडस्ट्री सेटअप होंगी तो लोगों का विकास होगा, उस जगह लोग इंडस्ट्रीज में काम करने आएँगे, वहाँ पे घर बनेंगे, वहाँ दुकानें बढ़ेंगी, वहाँ रोज़गार बढ़ेगा। तो यही मोटिव था जो बैकवर्ड रीजन्स थे, जो गाँव थे, उनको आगे बढ़ाने का। ठीक है, तो ये था आपका इंडस्ट्रियल कंसेशन। समझ में आ गया आपको? चलिए वेरी गुड। अब हम बात करेंगे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ क्या होता है भैया। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ क्या कहना चाह रहा है, जिसको हम जानते हैं एक नाम से और S S I, small scale industries. Small scale industries क्या होता है? आज के टाइम में स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज बहुत चेंज हो गया है पुराने के पुराने के ज़माने में। कैसे? Small scale industries presented define as a unit having fix investment of less than ten crore with a turnover less than fifty crore. तो ये आपको वर्ड्स याद रखने पूछ सकता है। अर्लियर पहले it was defined as one whose investment does not exceeds one lakh. देखो पहले कितना कम था और अब कितना फ़र्क आ गया। 1951 के टाइम पे it was defined one who investment does not exceed पाँच लाख, ज़्यादा पाँच लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सिंपल सा ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के बारे में आप पढ़ लें। अब ये जो चीज़ है ना, ये बहुत ध्यान से पढ़ना। The role of small scale industries to promote rural development. जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज आया था उसका मेन मोटिव था रूरल को डेवलपमेंट करना, मतलब जो गाँव है उनको विकास करना। इसके लिए कार्वे कमेटी बनाई गई थी। कर्वे कमेटी पूछ लेता है, ईयर पूछ लेता है, याद रखना। Karve committee basically for S S I, small scale industries. ये वन मार्क्स पे क्वेश्चन आ सकता है एमसीक्यू में, बोर्ड्स में, ठीक है। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ये होता है, इसके अंदर कार्वे कमेटी एक बनी है। अब स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के तीन टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक हैं, ये मैं आपको समझा देता हूँ। S S I is a labour intensive techniques. यहाँ पे लेबर का यूज़ क्या होता है, ज़्यादा होता है, मशीन का यूज़ क्या होता है, कम होता है, ठीक है। लेबर इंटेंसिव टेक्निक्स नाम समझ में आया, लेबर का यूज़ ज़्यादा है और मशीन्स का यूज़ क्या है, कम है, because this is a S S I. S S I show locational flexibility. Locational flexibility का आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कि देखो भैया, मैंने ना सपोज दिल्ली में कि गांव में कोई इंडस्ट्री लगाई, वहाँ चल ही नहीं पा रही है, तो मुझसे किसी ने कहा इस चीज़ का डिमांड ना लखनऊ में बहुत ज़्यादा है, तो मेरी छोटी सी इंडस्ट्री थी, मेरे कम लोग थे, तो मैंने अपने दिल्ली से कहाँ शिफ्ट कर दिया, लखनऊ शिफ्ट कर दिया। This is called locational flexibility. और S S I small investment, थोड़े से थोड़े से पैसे से भी आप अपना इन्वेस्टमेंट और अपना बिजनेस सेटअप कर सकते हैं। तो ये तीन टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक है, आपको याद करने हैं, याद हो जाएंगे। लेबर इंटेंसिव, दूसरा लोकेशनल फ्लेक्सिबिलिटी और ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका तीन typical characteristic of S S I. Clear हुआ, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्या है आपके पास, नेक्स्ट है ट्रेड। ट्रेड क्या होता है? ट्रेड हम नाम से जानते हैं, ट्रेड का मतलब होता है व्यापार, बिजनेस, ठीक है। इंडिया में रह के, इंडिया के बाहर रह के बिजनेस करना, इंडिया से बाहर भेजना, ग्लोबली, ठीक है, इंडिया से बाहर भी सामान आ रहा है, इंडिया के अंदर भी जा रहा है, तो ये ग्लोब है, भारत के बाहर ही इंडिया है, तो ये होता है ट्रेड। ट्रेड क्यों गवर्नमेंट अपना बढ़ाना चाहती है और क्यों गवर्नमेंट कहती है इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन करो और एक्सपोर्ट प्रमोशन करो, इन दोनों वर्ड्स को मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का मतलब क्या होता है, आपको पता है सब्सटीट्यूट क्या होता है? सब्सटीट्यूशन का मतलब होता है कि इसका सब्सटीट्यूट क्या हो सकता है। सपोज मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं बात, एक मोबाइल है, जिसको हम यूएस से एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब जब आप यूएस से एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया ला रहे हैं, तो उसको बहुत सारे टैक्सेस लेने पड़ रहे हैं, हमारा जो रुपीज़ डॉलर है वो भी जा रहा है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम ऐसा क्यों ना करें, जैसे चलो मोबाइल को भी छोड़ो, मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ जो रिसेंटली जैसे गवर्नमेंट ने डिफेंस का प्रोडक्ट अब भारत में बनाना शुरू कर दिया है। पहले वो डिफेंस कहाँ से लेता था? यूएस से लेता था। अब इंडिया जब डिफेंस का सामान यूएस से ले रहा है तो उसे डॉलर भी दे रहा है। अब भारत के पास वैसे ही डॉलर कम है, डॉलर चला जाता था। तो गवर्नमेंट ने कहा कि यार ये बना सकते तो हम क्यों नहीं बना सकते। तो गवर्नमेंट ने डिफेंस के प्रोडक्ट को इंडिया में बनाना स्टार्ट करा, जिससे क्या हुआ, जो हमारा डॉलर था वो सेव हो गया। ठीक है, डॉलर सेव हुआ, जिससे हमारी इकोनॉमी क्या हुई, स्ट्रांग हुई। ठीक, अब इंडिया ने बनाना स्टार्ट कर दिया, तो इसी को बोलते हैं इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। क्यों? Import substitution is a strategy to save foreign exchange by and encouraging domestic production. अब देखो इंडिया में बनेगा तो फॉरेन करेंसी तो सेव हुई, लोगों को एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा मिलेगा। जब लोगों को एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा मिलेगा तो इनकम ज़्यादा होगी लोगों की। फिर से वही चेंज जो मैंने आपको समझाई है। ठीक है, तो मेन रीज़न ये था कि हम बाहर से एक्सपोर्ट ना करें और इंपोर्ट ना करें, इंपोर्ट की जगह हम एक्सपोर्ट करें, अपना बनाएं और लोगों को बेचें। ठीक है, this is called import substitution. आपको समझ में आ गया? इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का सिंपल सा मतलब है कि जो चीज़ हम पहले यूएस से ले रहे थे या किसी और कंट्री से ले रहे थे इंडिया में, अब इंडिया उसको खुद ही बनाएगी और एक्सपोर्ट करेगी इंपोर्ट की जगह। ठीक है, समझ में आ गई बात। जिससे क्या होगा, domestic industries offer protection for foreign competition, जिससे क्या होगा, बाहर की कंपनीज भारत में नहीं आएंगी और हमारी कंट्रीज को क्या मिलेगा, अच्छा खासा सपोर्ट बनाएगा। ठीक है, this is called import. Export promotion. अब गवर्नमेंट एक्सपोर्ट प्रमोशन क्यों कह रही है? गवर्नमेंट कहती है एक्सपोर्ट को प्रमोट करो, एक्सपोर्ट को प्रमोट करो। एक्सपोर्ट को प्रमोट करने का मतलब क्या होता है, जब हम इंडिया से कोई चीज़ बाहर भेजेंगे तो हमारे पास डॉलर आएगा जाने की जगह। ठीक है, this is called export promotion. जो हम बना रहे हैं उसे ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, बाहर की कंट्रीज़ में बेचें, जिससे हमारी इकोनॉमी स्ट्रांग हो और हमारा जो इंटरनेशनल मार्केट है, इंटरनेशनल कंपटीशन है, वो क्या हो, बढ़े। ठीक है, this is called export promotion. तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आपको समझ में आया क्या होता है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का मतलब सिंपल सा होता है कि इंपोर्ट का मतलब है, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का मतलब क्या है कि हम इंपोर्ट को सब्सटीट्यूट करें, बाहर से सामान भारत में ना लें, अपना खुद बनाएं। और एक्सपोर्ट प्रमोशन का मतलब होता है कि हम इंडिया में सामान बना के बाहर के देशों में बेचें। तो this is called import and this is called export promotion. समझ में आ गई बात, क्लियर हो गया। तो ये ट्रेड भी कंप्लीट हो गया हमारा। अब यहाँ पे कुछ गुड इफेक्ट और बैड इफेक्ट दे रखे हैं आपको, ये ऐसे कोई मैंने पर्टिकुलर बनाए नहीं है। अब गुड इफेक्ट क्या लिख सकते हैं, हमारे भारत में Green Revolution आया, ये गुड इफेक्ट हुआ। ठीक है, हमारे भारत में IPR को दोबारा लेके आए, पब्लिक सेक्टर्स पे ज़्यादा भरोसा करा गया, ये गुड इफेक्ट हो गया अपने आप से बना के। और बैड इफेक्ट इसका ही लिख सकते हैं कि Green Revolution जो आया, HYV Seeds जो मिली वो अमीरों को मिली, गरीब तक नहीं पहुंच पा रही थी। सब्सिडी जो मिल रही थी उसका लोग गलत इस्तेमाल कर रहे थे, तो ये सब बैड इफेक्ट डाल सकते हैं। तो this is called good और this is called bad effect. और इसी के साथ आपका चैप्टर होता है कंप्लीट। कौन सा चैप्टर? चैप्टर नंबर थ्री। कौन सा चैप्टर पढ़ा हमने? चैप्टर नंबर थ्री पढ़ा, आईईडी का कंप्लीट यहाँ पे होता है। ठीक है, अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है या इसके आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप सीधा मुझे यहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी तो मुझे बताइएगा, और अगर आप चाहते हैं इसमें कोई चेंजेस हों तो मुझे फॉलो करके और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching and stay tuned and more and more subscribe to my channel. Thank you so much.